Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे Question नंबर 21। तो ध्यान दीजिएगा, और tricycle is sold at a gain of 16%। Had it been sold for rupees 100 more, the gain would have been 20%. Find the CP of the tricycle. तो कह रहा है कि एक tricycle है, tricycle मतलब कि जो लंगड़े लोग यूज करते हैं ना, तीन पहिया वाला जो गाड़ी होती है, मतलब सॉरी साइकिल ही होता है वो, तीन पहिया लेकिन उसमें होता है, ठीक है, थ्री व्हील्स होते हैं उसमें। तो आप टेम्पो मत समझ लीजिएगा, टेम्पो नहीं बल्कि tricycle होता है जिसमें साइकिल की तरह लोग पैर से चलाते हैं, लेकिन वो जो लंगड़े लोग होते हैं वो लोग चलाते हैं, ठीक है। तो एक tricycle है वो सोल्ड किया जा रहा है, बेचा जा रहा है at a gain of 16%। तो जब इसे बेचा जाएगा तो पहले उसका CP भी तो होगा, कुछ कॉस्ट प्राइस होगा, कुछ किसी प्राइस में खरीदा गया होगा, तो वो हम कुछ मानेंगे और उसको 16% गेन पर बेच दिया गया। अब यहाँ पर एक कंडीशन दे दिया है कि हैड it been sold, यदि वह बेचा गया होता, यदि वो बेचा गया होता फॉर रुपीज़ हंड्रेड मोर, यदि हंड्रेड रुपीज़ में थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा से बेचा गया होता, जितना में मतलब उसका जो भी एसपी हुआ रहेगा, यहाँ पर, यहाँ पर एसपी निकालेंगे हम लोग, जो भी एसपी होगा उसमें यदि हंड्रेड रुपीज़ ऐड कर देते ना, तो गेन कितना हो जाता, ट्वेंटी परसेंट हो जाता, मतलब गेन परसेंट जो हो जाता वो ट्वेंटी परसेंट हो जाता। तो कह रहा है find the CP of the tricycle. तो tricycle की CP बताइए, सॉल्यूशन करेंगे यहाँ पर। तो पहले मान लेंगे कि tricycle की जो CP है वो एक्स है। Let, let the CP of the tricycle be x cent, sorry, <laughs> x rupees, okay, x rupees. तो हमने मान लिया कि CP कितना है, x rupees है। अब इसको क्या कर रहा है, गेन पर बेच रहा है ना, इसको बेच रहा है गेन पर, 16% के गेन पर, तो हम एसपी निकाल सकते हैं। तो सो यहाँ पर निकाल लीजिए SP of the tricycle equal to हो जाएगा क्या, फार्मूला होता है CP into hundred plus gain percent, क्योंकि इसमें हो रहा है गेन, तो hundred, plus gain percent upon hundred होता है, ये फार्मूला होता है। लगा दीजिए CP कितना है, एक्स है आपका, और hundred plus gain, hundred plus gain कितना हुआ, सिक्सटीन अपान हंड्रेड, मतलब यहाँ मिल जाएगा hundred and sixteen x upon hundred, ठीक है। ये आपका मिल गया क्या, एसपी। अब हमें क्या करना है, कह रहा है कि यदि ये इस एसपी पर न बेच करके, मतलब कि one hundred sixteen x upon hundred rupees पर न बेच करके हंड्रेड रुपीज़ थोड़ा सा बढ़ा करके बेचा होता, मतलब कि न्यू CP निकाल, न्यू एसपी निकाल सकते हैं हम लोग, है ना। तो यहाँ पर हम लोग निकाल सकते हैं new SP of the tricycle.
तो न्यू एसपी जो होगा हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा होगा पहले वाले से। तो पहले आपका है one hundred sixteen upon hundred, तो उसमें क्या कर देंगे, ऐड कर लेंगे कितना एसपी में, हंड्रेड रुपीज़। तो अब हो गया इतना रुपीज़। अब कह रहा है कि यदि इतना में बेचा होता तो Profit होता ट्वेंटी परसेंट। तो Profit अब निकालेंगे इस पे, मतलब एसपी ये मानेंगे और सीपी मानेंगे जो पहले माने थे। ये जो एक्स रुपीज़ है वही सीपी है, सीपी में कोई चेंज करने को नहीं बोल रहा है, सीपी उतना ही कह रहा है कि रहे, रहे लेकिन एसपी में बस कह रहा है कि हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा कर दिया जाए तो गेन जो होगा वो ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। मतलब पहले गेन कितना था सिक्सटीन परसेंट, अब हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट। तो मतलब कि it implies, अब यहाँ पर क्या होना चाहिए, गेन परसेंट हो जाना चाहिए, गेन परसेंट हो जाना चाहिए कितना, ट्वेंटी परसेंट। तो आ, हम यहाँ लिख सकते हैं gain percent is equal to twenty. अब यहाँ से हम गेन परसेंट का फॉर्मूला लगा सकते हैं, और गेन परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, एसपी में से माइनस करते हैं सीपी अपान सीपी में मल्टीप्लाई कर लेते हैं हंड्रेड से। ये हो गया गेन परसेंट का फॉर्मूला, इक्वल टू ये ट्वेंटी दिया हुआ है। तो हम जो यहाँ पर एसपी यूज करेंगे वो नया वाला एसपी यूज करेंगे, मतलब ये तो यहाँ पे हो जाएगा one hundred sixteen x upon hundred plus hundred minus करेंगे सीपी, सीपी कितना है एक्स होल अपान सीपी कितना है एक्स इक्वल टू मिलेगा आपको ट्वेंटी, और यहाँ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड भी रहेगा, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे सॉरी यहाँ पे जो है यहाँ पे जो है multiplied by hundred is equal to twenty. अब ध्यान दीजिएगा जो डिनोमिनेटर में है उससे हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई इधर, तो मल्टीप्लाई कर लीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई ताकि सिंपल हो जाए। तो ये हो जाएगा one hundred sixteen x upon hundred plus hundred minus x, इस पूरे में मल्टीप्लाई किया जाएगा हंड्रेड से, ये वाला हंड्रेड और एक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई एक्स से इधर, तो ट्वेंटी एक्स हो जाएगा ये, ठीक है। अब ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसके अंदर, तो आपको मिल जाएगा, देखिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीनों में करना पड़ेगा, तो हंड्रेड से करते हैं पहले one hundred sixteen x upon hundred में, तो ये हंड्रेड नीचे वाला कट जाएगा इससे, तो मिलेगा केवल one hundred sixteen x plus इस हंड्रेड मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड से तो मिल जाएगा वन हंड्रेड के आगे चार जीरोज माइनस यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड एक्स और यहाँ मिलेगा ट्वेंटी एक्स। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा वन हंड्रेड सिक्सटीन एक्स में से माइनस करेंगे हंड्रेड एक्स तो मिलेगा आपको केवल सिक्सटीन एक्स, और ये ट्वेंटी एक्स को ले जाएंगे, ट्वेंटी एक्स को हम लेकर आएंगे लेफ्ट हैंड साइड में, और ये जो टेन थाउजेंड है उसको राइट राइट हैंड साइड में ट्रांसपोज कर देंगे, तो ये मिलेगा minus twenty x equal to, ये जाएगा इधर तो मिलेगा माइनस में टेन थाउज़ेंड। तो यहाँ से माइनस करने में मिलेगा माइनस फोर एक्स, यहाँ पर है माइनस टेन थाउज़ेंड। यहाँ पर देखिए माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा क्योंकि हम बोथ साइड्स में यदि हम माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा इतना। इट इंप्लाइज यहाँ पर एक्स की वैल्यू अब निकल सकती है, इतना में डिवाइड करना पड़ेगा फोर से, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट और दो बचा ट्वेंटी हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी और दो जीरो बचे हैं, मतलब मिल गया टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। जो हमने एक्स माना था वो क्या माना था, CP ऑफ द tricycle. तो CP ऑफ द tricycle क्या आ गया, ये आ गया। तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence CP of the tricycle equal to हो जाएगा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। ये आपका आंसर है। Okay, thank you so much for watching, bye.